BABA KA AASHIRWAD SPM channel पर आपका स्वागत है। यह जो आप आकृति देख रहे हैं ये सातवें चक्कर से संबंधित आकृति है। ऐसी आकृति बन रही है तो बहुत ही आपको ज्ञान की प्राप्ति हो रही है। चक्कर शरीर में सात ऊर्जा केंद्र हैं जिनमें अलग-अलग प्रभाव रहता है। प्रत्येक चक्कर में अलग-अलग संख्याओं में पंखुड़ियाँ होती हैं। चक्कर नाड़ियाँ या सड़कों के क्रॉसिंग पॉइंट हैं जो पूरे शरीर में ऊर्जा और प्राण को ले जाते हैं। कहा जाता है कि चक्कर पहिए की तरह घूमते हैं, कंपन करते हैं और ये हमारे शरीर को जागृत भी करते हैं। और जैसे कि जैसे आप देखते हैं दीपक की आकृतियों का भी इनका सीधा संबंध होता है। अगर आपकी भक्ति में शक्ति नहीं है तो आपकी दीपक की आकृतियाँ नहीं बनेंगी। बहुत सारे लोगों को दीपक की आकृतियाँ नहीं बनती हैं, इसलिए वो इस बात को भी नहीं समझ पाते हैं। चक्रों को अक्सर कमल के फूल के रूप में देखा जाता है। प्रत्येक में अलग-अलग संख्या में पंखुड़ियाँ होती हैं। सभी गोलाकार, गोले के रूप में, वर्त के रूप में, किनारे से पंखुड़ियाँ बाहर की ओर फैली हुई, वर्त संपूर्ण, एकांत, अनंत और कई तरह का चक्कर के रूप में भी दर्शाया जाता है। ये जो आप आकृति देख रहे हैं ये सातवें चक्कर से संबंधित है और ये सबसे लास्ट वाला चक्कर माना जाता है और इसमें बहुत ही असीम शक्तियाँ होती हैं। और इस पर बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हमारी ओम की आकृति भी बनती है, हजारों पंखुड़ियों वाले फूल की भी बनती है, इस तरह का जो फूल बना वैसी भी बनती है और बैंगनी कलर उनको बहुत दिखाई देता है और उनको अपने सर के ऊपर भी कुछ चलता हुआ महसूस होता है, जैसे कोई चींटी चल रही है या कोई आपको फड़कन हो रही है। ओम जय बाबा की अलग-अलग उनको अनुभव महसूस होते हैं। इसको सहस्त्रार चक्कर कहते हैं, इसे मुकुट चक्कर भी कहते हैं, क्योंकि जैसे जैसे इसमें फूल दिख रहा है ना, ऐसे फूल की तरह जैसे हम मुकुट धारण करते हैं। ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसको आध्यात्मिक दृष्टि से सबसे सर्वोच्च माना जाता है। इसको क्राउन भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें जब कार्य होता है तो व्यक्ति को बहुत सारे अनुभव भी महसूस होते हैं जो उसको पहले कभी नहीं हुए हैं। सर पर अलग सा कुछ महसूस होना, इसके में तीन जा तीन या चार पॉइंट बहुत ज़्यादा सक्रिय हो जाते हैं। एक जैसे जब नवजात शिशु पैदा होता है तो आप अगर ध्यान से देखेंगे तो उसका कुछ भाग जो हमारा माथा शुरू होता है, माथा से ऊपर एक पिलपिला सा भाग होता है, एक वहाँ पर, एक चोटी पर, एक गुद्दी पर, ये तीन भाग इतने ज़्यादा सक्रिय हो जाते हैं तो जिसमें कईयों को लगता है कि जैसे कि हमारे सर पर कुछ हो रहा है, हमारे सर पे कुछ अलग सा अनुभव हो रहा है। और ये अनुभव आपको फड़कन के रूप में हो सकता है, पूजा करते वक्त हो सकता है, कई बार सोते सोते हो सकता है, कहीं पर भी कभी भी हो सकता है। और ये एक अंदेशा होता है कि आपका चक्कर काफ़ी एक्टिव हो गया है। इस चक्कर में सिर पर चोटी के स्थान पर स्थित यह चक्कर जामुनी रंग से बहुत ज़्यादा जुड़ जाता है, इसलिए कहा जाता है कि इस पर बहुत प्रभाव रहता है। लोगों को सफ़ेद प्रकाश के साथ बैंगनी प्रकाश बहुत ज़्यादा नज़र आना शुरू हो जाता है। और ये अगर चक्कर आपका स्वस्थ हो जाए, पूरा एक्टिव हो जाए, तो आपको बहुत ज़्यादा शांति, प्रेम की प्राप्ति होती है। अगर यह चक्कर हमारा स्वस्थ नहीं हो सकता है या हमारा एक्टिव नहीं हुआ है तो बहुत सारे लोग डिप्रेशन, क्रोध में रहते हैं, उनको बहुत अलग-अलग प्रभाव महसूस होते हैं। इस चक्कर पर बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि हमें जैसे ही चक्कर में कुछ प्रभाव शुरू हुआ है, हमें अलग-अलग अनुभव होते हैं, हमारे इष्ट हमें दिखाई देते हैं, सपने के माध्यम से हमें महसूस होता है कि कोई शक्ति हमारे साथ जुड़ गई है। बहुत सारे लोग तो इस चीज़ को इतना ज़्यादा महसूस करते हैं कि उन्हें लगता है कि उन्हें शक्तियों का भंडार मिला है और बहुत ही ज़्यादा इस चक्कर में इतनी पावर होती है। इसे कहा जाता है कि इसमें एक ऐसा रस होता है कि जो मनुष्य को इतना ज़्यादा हीलिंग देता है, इतना प्यार देता है, इतना खुशी प्रदान करता है कि वो मनुष्य अपनी ही मस्ती में मगन होना शुरू हो जाते हैं। BABA KaaashirwadsPM चैनल आप देख रहे हैं रोहतक हरियाणा से मैं सुमन मलिक। और इस चक्कर के बारे में कहा जाता है कि जैसे हम शरीर को आगे बढ़ाने के लिए कार्य करने की कोशिश करते हैं, ऐसे ही पूरे शरीर को मस्तिष्क ही संचालित करता है। मस्तिष्क से मिलने वाले आदेशों को ही शरीर के भिन्न-भिन्न अंग फॉलो करते हैं, लेकिन मस्तिष्क की जो बुद्धि, स्मरण शक्ति, ये सब नियंत्रण करता है हमारा सहस्रार चक्कर, जो सिर के शिखर पर मौजूद होता है। जिस तरह पृथ्वी के उत्तरी व दक्षिणी दो ध्रुव होता है, ठीक उसी तरह इंसानी शरीर के भी दो ध्रुव होते हैं, सहस्त्र चक्कर और मूलाधार। ये दोनों ही हमारे शरीर में पूर्ण एक्टिव होने से हमारे जो हार्मोन्स हैं वो बहुत बैलेंस रहते हैं। कहा जाता है कि अगर यह चक्कर हमारा खराब हो जाता है, या ये कह सकते हैं कि ये चक्कर हमारा एक्टिव नहीं है, तो बहुत सारे लोगों को मानसिक बीमारी बहुत ज़्यादा होती है। उनको पता ही नहीं चलता कि वो कहाँ पर रह रहे हैं, क्या कर रहे हैं। शारीरिक रूप से वो वहाँ होते हैं, मानसिक रूप से वो कहीं और होते हैं। और ऐसे ही जब ये चक्कर जागृत होता है तब कहा जाता है कि आप परमात्मा से ऐसे जुड़ जाते हैं कि आपको लगता है कि आप इस दुनिया में ना होकर परमात्मा से आप मिल रहे हैं। हमारे शरीर में मुख्य रूप से सात चक्कर मौजूद हैं, सूक्ष्म शरीर और स्थूल शरीर। जिन केंद्रों पर मिलते हैं उन्हें चक्कर कहा जाता है, लेकिन इनमें सहस्त्र चक्कर को सर्वव्यापी माना जाता है। जिस तरह सूर्य के प्रकाश अन्य किसी तरह की कोई रोशनी नजर नहीं आती, ठीक उसी तरह से इस चक्कर को शरीर में मौजूद सभी चक्रों में सबसे अग्रणीय या प्रमुख माना जाता है, जो हमारे सिर के सबसे ऊपरी शिखा पर मौजूद रहता है और इसका ही हमारा सबसे ज़्यादा कार्य होता है और भगवान से जुड़ने का कार्य यही चक्कर हमें लाता है। कहा जाता है कि बहुत ही रामकृष्ण परमहंस इसी चक्कर पर इतना ज़्यादा आनंद प्राप्त करते थे, माता रानी के दर्शन करते रहते थे और वो कहते थे कि इस चक्कर में जो आनंद है वो कहीं और नहीं है, क्योंकि इसमें मनुष्य अचेतन अवस्था में जाना शुरू हो जाता है, शक्तियों से बात करना, अलौकिक ज़िंदगी में पहुंच जाना और बहुत ऐसी चीज़ों को महसूस करना जो पहले आपने नहीं देखी हैं या जो और साधारण मनुष्य अनुभव भी नहीं कर पाते हैं, देख भी नहीं पाते हैं। इस चक्कर के इतने अच्छे अनुभव होते हैं कि कहा जाता है कि बहुत सारे लोग इसका वर्णन करते हैं और कई ये कहते हैं कि इसका जो आनंद है वो सृष्टि में कहीं नहीं है, क्योंकि इससे जुड़ने से मनुष्य को वो ज्ञान प्राप्त होता है कि भगवान उसके पास ही है और कहा जाता है कि दिव्य दृष्टि प्राप्त होनी शुरू हो जाती है और वो ध्यान लगाकर बैठे ही रह जाते हैं और अलग-अलग दर्शनों को महसूस करना शुरू कर देते हैं। और बहुत सारे व्यक्तियों ने तो कहा है कि इसको महसूस जब हम करते हैं तब हमारे जीवन में रस बहुत आता है, हमें किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं रहती है। हमें लगता है कि हम ऐसी ऊर्जा से जुड़ गए हैं जो हमें अलौकिक बना रही है, सबसे अलग बना रही है। आनंद ही आनंद आना शुरू हो जाता है। और बहुत सारे लोग तो ये कहते हैं इससे हमें जो प्रेम प्राप्त होता है वो कभी भी किसी और चीज़ से नहीं होता है। इसमें अपने इष्ट से बातें करना, उनके बार-बार दर्शन करना, लोगों के साथ जुड़कर भगवान की चर्चा करना, अलग-अलग चीज़ों के दर्शन करना, अलग-अलग प्रकाश देखना, गुफाएं देखना। जो सातवें चक्र पर प्रवेश करते हैं तब वो ध्यान लगाते हैं, तब उन्हें उनकी आंखें इतना तेज़ बंद हो जाती हैं कि ऐसा लगता है कि ऐसी अवस्था पहले कभी मेरी आई ही नहीं। और उस टाइम उन्हें कई बार बहुत सारे सितारे दिखते हैं, चांद दिखते हैं, गुफा दिखती है। हर अवस्था, हर बार ध्यान में कुछ ना कुछ नया दिखता है। कईयों को अपने इष्ट के बहुत ही प्यारे दर्शन होते हैं और कई लोग तो अपना अनुभव बताते हैं कि जैसे मैं कोई ट्रेन में बैठा हूँ या मैं जैसे बहुत तेज़ी गति से चल रहा हूँ या भाग रहा हूँ और आसपास की जो चीज़ें हैं या सीनरी हैं वो चल रही हैं और मेरे सामने सुंदर फूल आ रहे हैं, पहाड़ आ रहे हैं, देवी देवताओं के दर्शन आ रहे हैं, मंदिर दिख रहा है। जो शिव भगत हैं तो वो कई बार ये कहते हैं कि हमें शिव जी इतने बड़े दिखाई देते हैं, हमें जो शेषनाग झील है वो दिखाई देती है, सर्प दिखाई देते हैं। वो जो माता रानी के भगत हैं वो कई बार ये कहते हैं कि हमें माँ के अलग-अलग रूपों के दर्शन होने शुरू हो जाते हैं। सभी के अनुभव इतने ज़्यादा प्यारे होते हैं या ये कह सकते हैं कि उनको इतना प्रेम आता है, वो बताते बताते भी अपने अनुभव रोने लगते हैं कि उस टाइम जो हमें ज्ञान हो रहा है, जो हमें दर्शन हो रहे हैं, वो हमें पूरे जीवन काल में कभी नहीं हुए। इसलिए आपने देखा होगा कई लोग तो ध्यान लगाकर देखते ही रहते हैं, मगन बैठे रहते हैं, कई ध्यान में भी रोने लग जाते हैं, क्योंकि ऐसे दर्शन होना इतना दुर्लभ काम होता है कि आप चीज़ों को अनुभव कर रहे हैं। बहुत सारे मेहंदीपुर बालाजी के जो भगत हैं वो कहते हैं कि ऐसा ध्यान लगता है कि जहाँ मेन जो मंदिर है बाबा का, हमें, हम उसके सामने खड़े हुए अपने आप को पाते हैं और ऐसा लगता है जैसे बाबा मेरे को देख रहे हैं, मैं उनको देख रहा हूँ और मुझे कुछ नहीं नज़र आता है, सिर्फ बाबा नज़र आते हैं। जो खाटू श्याम के प्रेमी हैं वो भी ऐसे ही अनुभव बताते हैं। वो कहते हैं कि हमें बाबा दिखते हैं, हमें गुलाब की खुशबू आती है, इत्र की खुशबू आती है। हमारे दीपक पर सुंदर सुंदर आकृतियाँ बनती हैं। हमारे चैनल पर गुलाब की आकृति है, आप उसको ज़रूर देखना।
और जितनी सुंदर आकृतियाँ बनेंगी वो अलौकिक आपके एक्सपीरियंस जुड़ रहे हैं। और जितना जितना इस चीज़ों पर प्रभाव होता है उतना हमें आनंद आता है। इसलिए तो कहा जाता है कि आशीर्वाद सर पर हाथ रख कर दिया जाता है, ताकि आपका सबसे बड़ा अमूल्य सातवां चक्कर आपको आशीर्वाद प्रदान करे, आपको प्रेम मिले। इस चक्कर के बारे में बहुत सारे भक्तों ने ये कहा है कि इस पर जब हमें फड़कन, खुजली होना, कुछ चीज़ का चलना या हमें ऐसा लगना कि हमारा सर बहुत घूम रहा है। बहुत सारे लोग तो कहते हैं कि इसमें इतना नशा है कि हम नाचते नाचते नशे में चले जाते हैं, ये बैठे बैठे नशा हो जाता है। कई लोग तो ये कहते हैं हम सोते ही रह रहे हैं। सभी के अनुभव अलग अलग हैं और ऐसे अनुभव सभी को प्राप्त होते रहें। बोलो जय श्री राम।